दोस्तों एक रुपे की शैंपू में कुछ ऐसी इंगिदेंस आपको मिलाना है जिसे कि आप अपने शैंपू को बहुत ही अमेजिंगली बना सकते है वो भी आप अपने सफेद बालों को जड़ों से काला बनाने के लिए दोस्तों ये काम आप जरूर करिएगा सो फ्रेंड्स वेल्कम बाक तो दी चैनल मैं चैनल नेम इस मुंबीकर बिंदू एन आम इंदू में अपने चैनल पर हैर के स्कीन के लिए से बहुत सारे यूस्पूल रेमेडी आप लों के साथ शेयर करती हूँ वैसे देखिए दोस्तों चोटी उम्र में अगर आपके बाल स नाचरल तरीके से काला होते हुए देख सकते हो दोस्तों तो शैंपू देखिए हमें हाफते में तीन लार या फिर में बालों होते हैं वह बहुत ज़्यादा डेली यूस करते हैं शैंपू का तो दोस्तों आपको इस तरह से कुछ ऐसी इंगेंस में मिला ये जिसे की बाल जो है वो नाचुल तरीके से काले भी रहें घने रहें और बालों में ग्रोथ भी बहुत ही अच्छी हो तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है उसके लिए आपको लेना है शैंपू जो आप भी शैंपू यूज कर रहे हैं चाहँ यूज करनेसे आपके बालों में जितने भी प्रॉबलम से इसे विए सारी प्रॉबलम में वह सल्व होती है जैसे कि बहुत सारे लोगों के इनो स्केल्ट में इंट्फेक्शन अगले लग जाती है तो जितने बालों को बहुत ही आवाद्ँक्ण बामेज आपके बाल उनको रिपेर करने का काम करती है सफेग बालों के लिए भी बहुत ही अमेजिंग है जामून का पाउडर तो आप यहां पे जामून का पाउडर जरूर यूज करिएगा बस एक इंग्रिडेंस आपको लेना है जैसे मैंने आपको बता है इसमें आपको वाटर मिल दोस्तों आप वहां से जाके वाई कर सकते है और इस तरहसे आपने बालों को पर यूज सीफ कर दिया तो भrobकाल यूज शेंपू श्यामून आप पर शियून को लिए निकलन तौर समामून कंशना आप लि वर्गूऑ natur के जामून के नहीं फ्मेर करने लाले हैं और आपक वीडियो को जादा से जादा शेयर करना ना भूलिएगा मिलती मैं आपको नेक्स वीडियो में जिसे आप अपने बालो को नाचुल तरीके से काला बना सकते हैं और नाचुल तरीके से ग्रो भी कर सकते हैं